ये कहानी चूणा मने गाउं में रहने वाले एक ब्राह्मन परिवार की है जिसमें दीन दयाल अपनी पतनी इशारदा और अपने बेटे अभी मन्यू और राघाव के साथ रहता था वो बहुत गरीब थे उन्हें दो वक्त का खाना भी बहुत मुश्किल से मिल पाता था पंडित का बड़ा पेटा अभी मन्यू अपनी गरीबी की बजह से बहुत नाराज रहता था अपने गरीब होने का जिन्मेदार अपने माबात को मानता था इसलिए वो उन्हें हमेशा ताना देता था एक दिन दीन दयाल भिक्षा मांगने बहुत लोगों के घर गया लेकिन उसे कहीं भी भिक्षा नहीं मिली और वो खाली हाथ घर आ गया अपने पिता को खाली हाथ देखकर अभी मन्यो भढ़क गया और बोला आ गए फिर हाथ जुलाते आज भी मुझे भूके पेटी सोना पड़ेगा मेरी तो किस्मती फूट गई इस घर में जन्म लेने के बाद नजाने कौन सी गड़ी में भगवान ने मुझे इस घर में पैदा कर दिया था इस घर में जब से जन्म लिया है तब से कभी धंका खाना नसीब नहीं हुआ है तेरे बच्चे नहीं जो इस तरह से तो उनसे बात कर रहा है इन्होंने आज तक एक पिता होने का कौन सा फर्ज निभाया है जो मैं नसे तमीज से बात करूँ अपने बेटे की ऐसी बातें सुनकर दीन दयाल बहुत दुखी हो जाता है उसकी आखों में आंसू आ जाते है वो अपने आंसू छिपाते हुए अपने छोटे बेटे राघव को लेकर लेट जाता है अभी मन्यू अपने पिता को भला बुरा कहता लेकिन उसकी पिता उसे कभी कुछ नहीं कहती कुछ सालों बाद अभी मन्यू और राघव अब बड़े हो चुके होते हैं और वे अपने पिता की तरह ही बिक्षा मांग कर अपना गुजर बसर करना शुरू कर देती हैं लेकिन उनसे उनका गुजारा बहुत मुश्किल से हो पाता था एक दिन रागा चल हम आज दूर कहीं बिक्षा मांगने चलते हैं यहां तो हमें कोई कुछ देता नहीं है नहीं भीया ज्यादा दूर नहीं जाते वरना तक्षक आ जाएगा चल जल्दी आ जाएंगे और यह तक्षक वक्षक कुछ नहीं होता नहीं भीया होता है तक्षक माने मुझे बताया है राखव अपने भाई की बात मान लेता है और वो दोनों विक्षा मांगने के लिए निकल जाती है थोड़ी दूर चलने के बाद उन्हें बहुत सारे घर दिखते हैं जिन्हें देखकर फिर दोनों खुश हो जाती है और दोनों भीक्षा मांगना शुरू कर देते हैं और हर घर से उन्हें कुछ न कुछ मिल जाता है थोड़ी देर और चलने के बाद उन्हें एक घर मिलता है तो वहां भी भीक्षा मांगने के लिए रुख जाते है भीक्षाम देही, भीक्षाम देही तब ही उनकी आवाज सुनकर एक बूरी औरत घर से बाहर आती है और कहती है अरे तुम तो एक ब्राहमण हो तो मैं तुम्हें ऐसे खाली हाथ नहीं भेच सकती तुम अंदर आजाओ मेरे पती आते ही होंगे अभिमन्यू और राघव दोनों घर के अंदर चले जाती है और घर को देखने लगते हैं तब ही उन्हें कोने में रखी तस्वीर दिखती है तस्वीर को देखते ही राघव बोलता है ये कौन है? ये तक्षक है तक्षक की वजह से ही देवी देवताओं का प्रगोब बारिश बनकर चूड़ा मड़ी गाउं पर बरस रहा है रागव तक्षक का नाम सुनते ही डर जाता है तभी अभी मन्यू बोलता है देवी देवताओं का प्रगोब कैसे और ये तक्षक कौन है तक्षक मोगी देवी की पहली संतान थी तक्षक बहुत लालची था उसने देवी के सारे सोने को हड़प लिया था और जैसे ही तक्षक अनाच को हडपने वाला था सारे देवी देवताओं ने उस पर हमला कर दिया और अपनी संतान को देवी ने बचाने के लिए शर्ट रखी और वो शर्ट थी कि कोई भी तक्षक की पूजा नहीं करेगा और सब तक्षक को भूल जाएंगे क्या उसके बाद सब तक्षक को भूल गए? नहीं, कुछ सालों बाद ही चूडा मड़ी गाउं के लोगों ने तक्षक का मंदिर बनाया और उसकी पूजा की जिसकी वजह से सभी देवी देवता ग्रोधित हो गए और तब से लेकर आज तक देवी देवताओं का गुस्सा चूडा मड़ी गाउं पर बारिश बन कर परस रहा है लेकिन लोगों के द्वारा मंदिर बनाये जाने पर तक्षक बहुत खुश हुआ और खुश होकर उसने अपना सारा सोना मंदिर को समर्पित कर दिया क्या वो सोना अभी भी उस मंदिर में है? हाँ, ऐसा कहा तो जाता है कि उस सोने को पाने के लालच में कई लोग वहां गए लेकिन बापस नहीं आए रागाव उस आदमी की बात सुनकर बहुत डर गया था और डरते हुए वह अपने भाई से कहता है भीया चलो यहां से, मुझे बहुत डर लग रहा है डर मत पागल, यहां थोड़ी ये तक्षक, अभी चल रहे हैं घर दोनों भाई घर आने लगते हैं अभी मन्यों पूरे रास्ते उस आदमी के दुआरा कही बातों को सूचता रहता है और खजाने की बात उसके दिमाग में गूंजने लगती है और उसके मन में भी और लोगों की तरह उस खजाने को पाने की लालच में वहां आ जाता है और उस मंदिर में जाने का फैसला करता है अगले दिन वो बिना किसी को बताए उस मंदिर की ओर चला जाता है तभी राघव अभी मन्यों को रोकता है भाईया आप कहां जा रहे हैं? मैं तक्शक से मिलने जा रहा हूँ, चलेगा? नहीं भाईया, वहा मच जाएए, वहां जाना ठीक नहीं है तुझे जाना है तो जा, लेकिन मैं तो आज ख़जाना लेकर रही आऊँगा नहीं भाईया, मैं अकेले आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाऊँगा आप चाहे गलत करो या सही, मैं हमिशा आपकी साथ रहूँगा और हमिशा आपका साथ दूँगा दोनों मंदर पहुचते हैं वहाँ आज भी बहुत तेज बारिश हो रही थी और बिजली कणक रही थी हर रोज की तरह राखव अपने भाई को समझाने की बहुत कूशिश करता है लेकिन वो नहीं मानता और जैसे ही वो दोनों मंदर में अपने कदम रखते हैं बहुत तेज बिजली कड़कती है जिसे देख कर अभी मन्यों और राखव डर जाते है और राखव अपने भाई को फिल से मना करता है भाईया मत जाईए देखो कितनी तेज बिजली कड़क रही है तुझे चलना है तो चल मेरा दिमाग मत खराब कर राखव अपने भाई को अकेला नहीं छोड़ना चाता था इसलिए वो उसके साथ चला जाता है वो दोनों मशाल जला कर जैसे मंदर के अंदर खोसे वैसे ही बहुत तेज-देज हवाई चलने लगें और जैसे ही वो दोनों आगे बढ़े वहां मरे हुए लोगों के शरीर कंकाल पड़े होते है और वहां बहुत गंदी बद्बू आ रही होती है वो दोनों अपनी नाक बंद करके चलते रहती है तब ही उन्हें एक डरावनी आवाज सुनाई देती है आवाज सुनते ही वे दोनों डर जाते हैं और इधर उधर देखने लग जाते है भाईया ये सब क्या हो रहा है? मुझे बहुत डर लग रहा है अब यहाँ तक आ गये हैं तो खजाने की छलक तो देख लें? तभी अचानक से उपर से बहुत सारे कंकाल गिरने लगे और दोनों बचाओ बचाओ चिल्लाने लगे तभी वहाँ अचानक एक धेडिये की शकल बाला इंसान आ गया और वो बहुत भयानक आवाज निकालता है उस इंसान का पूरा शरीर जला हुआ था और वो उन दोनों को घसीबते हुए हस्तर की मोर्थी के पास ले जाता है जहाँ बहुत सारा सोना था लेकिन अचानक से वो इंसान कहीं गायब हो गया कि देखकर अभी मन्यू राघव से कहता है राघव अब हमारे सारे सपने पूरे हो जाएंगे जल्दी सोना उठा राघव बहुत डर चुका था वो डर की वज़ा से कापने लगा और वो सोने को हाथ नहीं लगाता लेकिन उसका भाई सोना उठा लेता है और राघव के साथ तेजी से बाहर जाने लगता है तभी बहुत तेज आधी चलने लगती है अब इस मौसम को क्या हो गया? इतनी तेज आधी चल रही है तभी वहां किसी के चलने की आवाज आती है और जैसे ही वो दोनों पीछे मुड़कर देखते है उनके पीछे आधे जले हुए भेडियों की फौच आ रही होती है जिनकी शरीर अभी तक जल रही होती है ये देख कर दोनों भागने लगते है मैंने बार बार आपको मना किया लेकिन आप नहीं माने आज आपकी बज़ा से मैं भी इस मुसीबत में पढ़ चुका हूँ काश मैंने आपका इस गलत काम में सातना दिया होता मुझे माफ कर दो मेरे लालच की बज़ा से ये सब हुआ वो दोनों अपने आपको बचाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन वो भेड़े उन्हें नोच-नोच कर खा जाते हैं और उनका बाकी कर शरीर जल जाता है